NCRT की एक बार नहीं पढ़ाई करनी है, उसे multiple times revision करना है MCQs with theory along with time management आपको यह सिखा देगा कि exam के दिन आपको अपना confidence नहीं लो करना है और जो students इसको follow करते हैं, आप दिखना exam से एक महिना पहले, दस दिन पहले या एक दिन पहले उनको कभी भी anxiety और depression की problem नहीं होती तीन ऐसी books जो कि एक neat aspirant के लिए पूरी neat की जर्नी के लिए बहुत जरूरी है उसे पढ़ना, उसे solve करना और पूरे तरह अच्छे से समझना को यह कहती हूं कि NCRT की एक बार नहीं पढ़ाई करनी है, उसे multiple times revision करना है, क्योंकि NCRT एक ऐसी book है, जिसमें से previous years questions में से अगर आप 2014 से भी start करें, तो maximum at least biology के questions नहीं स्टूडेंट्स इसी book में से line to line उठाये गए हैं, पूरा paragraph लिया, पूरा line लिया, उसमें से question उठाया, तो यह book हर neat aspirant के लिए बहुत जरूरी है, अगर कोई भी बच्चा इस book को छोड़ रहा है, हलके में ले रहा है, या वो सोच रहा है कि मैं उसे end moment पे कर लूँगा, तो वो बहुत बड़ी गलती कर रहा है, यह book आपको पूरी साल भर पढ़नी है, एक एक line को बहुत content precise है, लेकिन बहुत ही quality based content है, लेकिन इस book का कम से कम 10 बार revision करना है, मतलब आपने पहली बार पढ़ाई करी, वो एक बार हो गया, उसके बार 10 times पूरे आपकी yearly पढ़ाई में आपको इस book को revise करना है line to line, आप बच्चे यह पूछेंगे कि मैं NCRT ही sufficient है, तो मैं कहूंगी कि 80% आपकी पढ़ाई की knowledge के लिए NCRT sufficient है, चलो 100% माल लो, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि मैं उस knowledge को और अच्छे से करूं, यह थोड़ा white spread करूं, brush करूं, polish करूं, तो आप reference book की तरफ जा सकते हैं students, जैसे मैंने मेरी जब preparation की थी, तो book का नाम है true man's elementary, बहुत सारी books आती है हर बच्चे के अपनी पसंद होती है, हर बच्चे का अपना एक तरीका होता है, reference book क्या करती है, आपके notes को थोड़ा सा boost up कर देती है, अपने NCRT में से notes बना हो सकते हैं, आपको थोड़ा सा कम लग रहा हो, लेकिन अगर आप किसी अच्छी reference book को follow करते हैं, मैंने इसको follow किय तो उसमें आपको थोड़ा सा content बढ़ाने का मौका मिल जाएगा, थोड़े जादा डाइग्राम्स मिल जाएंगे, थोड़े जादा mind maps बना सकते हैं, flow charts बना सकते हैं, ये तो रही theory के बाद, means NCRT नहीं छोड़नी है, कोई एक reference book पकड़नों, बच्चे क्या करते हैं, दस ब पूरी की पूरी theory, अगर पढ़ लूँगा, तो MCQs लगा लूँगा, ठीक है, reference book में भी पीछे MCQs होते हैं, MCQs का भी में importance आपको बताऊंगी, तो एक reference book आप मान के चलिए, definitely follow करें, लेकिन NCRT को नहीं भूला है, NCRT is the primary thing, और reference book secondary है, लेकिन उसको भी पूरी तरीके से आपको करना है, तो एक overall आपकी तयारी ना जबरदस्त हो जाएगी, अगर आपने इन दोनों books को कर लिया, reference book मैंने ये use करी थी, अगर आप चाहें, तो और भी बहुत सारी books हैं, जैसे प्रदीब की है, है ना, modern ABC और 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 भी market में बहुत सारी, बहुत अच्छी books author की available है, आप जाएए और उन्हें अच्छे से analyze करिए, देन उसमें से आप अपने content को ले सकते हैं, last but not the least, बच्चे क्या सोचते हैं, बस theory पढ़ ली, थोड़े बहुत MCQs लगा ली, मेरे लिए बहुत है, follow this book, MTG fingertips मैंने ये की थी, क्योंकि इस book में yearly, subtopic wise, topic wise, chapter wise, बहुत ही 10 questions, at least आप ये माली 10,000 तो होंगे होंगे, अब और बढ़गों कि new edition भी आगया है, इसके अलावा भी बहुत सारी books हैं, MCQs लगाने के लिए, अब बच्चे बोलेंगे कि मैं इतने MCQs लगाने की क्या ज़रूरत है, what is the importance, MCQs का कोई number count नहीं कर रहे हैं हम लोग, लेकिन MCQ उसका pattern अगर मैं आपको बताऊं, after theory, हर chapter को आप अच्छे से study करिए, दोनों books में से, और हर chapter के questions लगाईए, initially अगर आपको ऐसा लगता है कि मुसे 10 questions ही solve होते हैं, तो आप 10 ही करिए, क्योंकि MCQs कोडिनेट करते हैं आपके theory के साथ, और neat का pattern subjective नहीं है, neat का pattern objective है, जितनी objectives क कि पकड़ आपकी मजबूत होगी ना, उतना confidence बढ़ता जाएगा नीट exam से पहले, हर दिन MCQs solve करो, हर दिन रूम में बैटके timer लगाओ, उससे आपको अपनी level पता चलेगा, क्योंकि नीट में आपके पास time भी कम है, questions जादा है, और आपको पूरा साल भर की महनत, उसी 3, आप तो time भढ़ गया है, तो उसमें आपको निकालना है, तो MCQs with theory, along with time management, आपको यह सिखा देगा, कि exam के दिन आपको अपना confidence नहीं लो करना है, और जो students इसको follow करते हैं, आप दिखना, exam से एक महिना पहले, दस दिन पहले या एक दिन पहले, उनको कभी भी anxiety or depression की problem नहीं ह करते हैं, तो आपको पता होने तिन अब देखें, उठाया, मैं बहुत confusion हो रहा है, क्या पढ़ू, देखें घवराट हो रही है, इसमें क्या है, आप NCRT examplar पहले लगाई है, अपने NCRT पढ़ ली, उससे related examplar लगाई है, second, previous year questions, previous year में आप बहुत पीछे में जाये, लेक 17, 18, 19, 20, 21, 22, अब आप सोचो इतने साल के अगर आपने question लगा लिए, क्या फाइदा, previous year question आपको ये बताते हैं, कि exam में question का pattern कैसे आता है, match the column जादा आते हैं, ऐसे वाले questions आज़े से बच्चे बहुत गलती करते हैं इस question में, इसमें not आता है, which is not found in this cell, तो वो क्या करते ह not नहीं पड़ते हैं, which is found में, टिक कर देते हैं, ये बहुत बड़ी गलती होती है, तो जब भी आप किसी MCQ को attempt करते हैं, पहला rule क्या होता है, question का ढंग से पड़िये, not neither को देखिये, match the column को ढंग से देखिये, बच्चे का करते हैं, अच्छा पहला column mix हो गया, आंसर लगा देते हैं, that is the main cause of negative marking, आपको MCQ में अपना negative बचाना है, चीक है, match the column हो गया, assertion reason, assertion reason पहले क्या होता था, aims में बहुत पूछा जाता था, लेकिन आजकल नीट में भी questions, even boards में भी assertion reason type के questions आते हैं, तो assertion reason में भी आपको चारो options को जो भी उनके चार statements होते हैं, students, उने books अच्छे से पढ़िए, selection उसका अच्छे से करिए, theory को बहुत अच्छे से करिए, और MCQ लगाना मत भूलिए, pattern में फिर से बताती हूं, NCRT exemplar, PYQS कम से कम 15 साल के, और assertion reason, thank you झाल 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 झाल